सपा और बस्पा का गठ बंदन हुआ है जिकन आउजस पे बहुत सारी क्रिया प्रतिक्रिया दौन ही आ रहे हैं उसके बारे में आपकी लज़र से क्या होता है क्या देखते हैं कि क्या रहेगा बस्पा के खेमे में उसको बताएं में थड़ा सब पीछे जाना चाहोंगा सपा गडबंदन बस्पा गडबंदन का एक आप ने देखा होगा केराहना जीते हैं केराना की सीट हम लोग जीते हैं और उस्ते पहले आपने दिखा उपचुना हुआ था फूलपुर और गोरगपुर का जब उपचुना हुआ तो दोनों ही सीड जो है सपा और बस्पगडवंदन जीता मैं उस पर लिखा था और उसके बाद में एक कभीता एक शायरी पढ़के मैं उसको पूरा बताऊंगा क्योंकि मैं समझता हूँ शायरी में जो मैं कह पाऊंगा हमारी इमरान परताबगड़ी जो है एक बहुत अच्छे शायर है इस देश के जो हकीकत के साथ चलते हैं मैं उन एक सीट पर जो है मुकमंत्री की सीट थी गोरगपुर और दूसरी उप मुकमंत्री की थी केशब की तो मैंने उसमें चार पंक्तिया उस समय मैंने पहली बार लेकी क्या लेकिए वो आपको मैं सांजा करता है तीरी सम्झोते का चलाया है योगी केशब को भी हराया है ये तो मायावती की माया है ये तो मायावती की माया है भुआ बबुआ ने कर दिखाया है तो जो करके दिखाया है तो उससे मुझे पता चल रहा था कि आने वाले समय में सपा और बस्पा गडवंधन बहुत ही प्रभाप शाली होगा और उत्तर प्रदेश में बहुत ताकत के साथ उतरेंगे तो आज गडवंधन हुआ है तो मैं गडवंधन पर थोड़ा सा एक पंक्ति और सुना देता हूँ के बस्पा और सपा गडवंधन जीतेगा बहुजनों का बुरा समय अब बीतेगा और भर गया है घड़ा पाप से मोदी जी दो हजार उन्नीस में घड़ा ये रीतेगा तो जी सपा और बस्पा गडवंधन है उसको बहुत-बहुत मंगल कामना है के दो जार उन्नीस में बहुत अच्छा परप्रपम होगा श्यर्वना, जार खंड, बहार, उत्तर परदेश से बहुत अच्छी सीटे जो है महले समय पाठी गडवन के निकल के आएगी और माननी बहन जी प्रधान मंत्री जरूर बनेगी, तो मैं माननी बहन जी प्रधान मंत्री 2019 में जरूर बने, इस पर एक परती और मैं आपके वीचियों पढ़ता हूँ, माननी बहन जी को 2019 में प्रधान मंत्री बराएं, उसका मैं आगामी में बधाई पढ़ना चाहता हूँ क्यों बनाना चाहिए हमें प्रधान मंत्री बहन जी को इस पर मैं SM News के महाद्यम से वह बाते सांजा करता हूं और आप कुछ भी सवाल पूछ सकते हैं तो आप जरूर प्लीज आप शेयर करिएगा और ज्यादा ज्यादा लाइक करिए शेयर करिए ताकि और ज्यादा लोगों कुछे पता चले के आज पहली बार जो है मैं SM News पे जो है लाइब आने का मुझे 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 मुखा मिला है मैं पूरा आभार करता हूं SM News का और मानी बहन जी को क्यों प्रधान मंत्य हमें बनाना चाहिए वो वास समझ जिया मैं एक पंक्ति के महाद्यम से कहना चाहता चार मिसने पढ़ता हूं पी-एम का चहरा बन कर सामने आएगी और संबी धान को पूर्ण रूप से लागू कर और जो मैं आप कहने जा रहा हूं अगर उस पर आपको अच्छा लगए तो आप जरूर जरूर शेयर करिए कर जादा जादा लोगों तक अरे संबी धान को पूर्ण रूप से लागू कर जिन्दा देवी जिन्दा देवी गुंडा राज मिटाएगी पी एम का चहरा बन कर सामने आएगी संबी धान को पूर्ण रूप से लागू कर और चाय पकोडे मोदी से बिकवाएगी चाय पकोडे मोदी से बिकवाएगी